उद्दर ठाकरे, तुमने मुझे कल अपने भाशन में गाली दी, नमक हराम कहा, इससे पहले भी सोनिया सेना के कई लोगों ने मुझे गंदी गालीयां दी है, धमकाया है मेरा जबडा तोड़ना या ओपली मुझे मार देना या हराम खोर कहा ने, इस तरह के कई अभधर गाल कान है मापारवती की जनम भूमी है, उन्हें हिमाचल पूतरी कहा जाता है। लौट शिवा, महादेव की करम- भूमी है। आज बी कंकंड में मापारवती और शिव यहां बसे हुए हैं से देव भूमी कहा जाता है इसके बारे में आपने इतनी जादा तुछ बाते की हैं एक चीफ मिनिस्टर होके आपने पूरी स्टेट को नीचे गिराया है क्योंकि आप सिर्फ एक लड़की से नाराज है और वो लड़की आपके बे इसलिए मैंने कहा था उसकी तुल्म प्योके से की तो बहुत जादा सम्विधान के जो जो बचाने वाले है वो उचल के आयते लेकिन कल आपने उसी भाषन में भारत वर्ष की तुल्ना पाकिस्तान से की अब वह सम्विधान वाले नहीं आएंगे क्योंकि उनके मुमें को पैसा नहीं ठूस रहा है, मैं बात कहना चाहती हूँ कि जितने भी देशभक्त लोग हैं, उनका एक रवया मैंने देखा है कि आप की कोई सहायता नहीं करता है, वो ये कहते हैं कि अगर आप देशभक्ती के बारे में बात करते हैं, देश के लिए कुछ करते हैं, तो आप कौ वोकिंग चीफ मिनिस्टर ने एक लड़की को सरयाम गाली दी वो कुछ नहीं खहेंगे चीफ मिनिस्टर what I want to tell you is कि सत्ताएं आती जाती हैं आप सिर्फ एक government servant है और महाराश्टरा के लोग आपसे resonate नहीं करते हैं वो आपसे खुश नहीं है सत्ताएं आती जाती है लेकिन जो इंसान एक बार समान खो देता है चीफ मिनिस्टर वो उसे नहीं पा सकता है जहिंद